नमस्कार, स्वागत है आपका Akhbar Jagat में। संजय नगर पहाड़िया निवासी परमानंद कनर्जे का सबसे छोटा बेटा पवन, जो चौथी का छात्र था, छात्र का शव नेवरी गांव में संजीव नगर रोड पर झाड़ियों में मिलने से सनसनी फैल गई। बताया जा रहा है कि 22 फरवरी को पवन सुबह साढ़े ग्यारह बजे खेलने जाने का कहकर घर से निकला था। घर से एक किलोमीटर दूर रहने वाले परिचित लालू के वह घर गया था। काफ़ी देर तक घर नहीं लौटा तो शाम छः बजे उसकी मां रिंकी लालू के घर गई। सवाल किया तो उसकी मां ने कहा कि पवन उनके घर नहीं आया। रात एक बजे तक तलाशने के बाद जब भी वह नहीं मिला तो परिजनों ने शाहजहानाबाद थाने में अपहरण का केस दर्ज करवाया। पुलिस के साथ परिजन दोबारा लालू के घर पहुंचे, तब उसने कहा कि पवन को मैंने दो बजे घर भेज दिया था। बताया जा रहा है कि घटना को कुछ दिन होने से शव काफ़ी पुराना हो चुका है, इसलिए शॉर्ट पीएम रिपोर्ट नहीं मिल सकी। शव घर से चार किलोमीटर दूर मिला है। जूते और पेंट शव से दूर रखे मिले, वहीं अंडरवियर उतरा हुआ था। पुलिस का अंदाजा है कि छात्र का कत्ल किया गया है। चाचा ने आरोप लगाया कि पुलिस ने इन छह दिनों में ठीक से अगर जांच की होती तो शायद आज भतीजा जिंदा होता। इधर पुलिस का दावा है कि संदिग्ध से पूछताछ की जा रही है। सीएसपी नागेंद्र पटेरिया ने बताया कि बच्चे के शरीर पर केवल टी शर्ट थी, जूते और पेंट शव से दूर रखे हुए थे। शव पूरी तरह से डिकम्पोज हो चुका है। हाथ के पास पी गुदा है, इसके जरिए इसकी पहचान हो सकी। परिस्थितियां हत्या की ओर इशारा कर रही है। वहीं चाचा विजय का आरोप है कि उन्होंने जिस पर शक जताया उनसे मामूली पूछताछ कर पुलिस ने उन्हें छोड़ दिया। लाश मिलने से पहले पुलिस यदि इतनी मेहनत कर लेती तो आज भतीजे की जान बच जाती। वहीं डीआईजी भोपाल रेंज इरशाद वली का कहना है कि एक प्रत्यक्षदर्शी मिला है जिसने बच्चे को एक संदिग्ध व्यक्ति के साथ आते जाते देखा है। संभव है कि आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। रिपोर्ट Akhbar Jagat. इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Akhbar Jagat.